आज जो प्रॉपर्टी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ना, बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है और ये बात बिल्कुल सही है। क्यों? आपने प्रॉपर्टी देखी होगी, आपने विला देखे होंगे, उसमें देखी होगी एक किचन या दो किचन या इससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन आज जो प्रॉपर्टी मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें आपको मिलेगी तीन तीन किचन। और आपने प्रॉपर्टी में देखा होगा एक हॉल, दो हॉल, तीन हॉल, इस प्रॉपर्टी में छः छः हॉल होने वाले हैं। प्रॉपर्टी 200 गज के अंदर बनी हुई है, वैशाली वेस्ट के अंदर लोकेटेड है। एक विला बिका हुआ है और एक अभी अवेलेबल है और मैं आपको टूर कराने वाला हूँ इस वाले विला का। विला के फ्रंट की अगर बात करूँ तो 20 का है और डेप्थ 90 की है। 20 बाय 90, 200 गज में प्रॉपर्टी बनी हुई है और प्रॉपर्टी हमारी होने वाली है 5 बी एच के, बड़ी प्रॉपर्टी है। और यहाँ पर आपको तीन किचन मिल जाती है, एक ग्राउंड फ्लोर पर, एक फर्स्ट फ्लोर पर और एक सेकंड फ्लोर पर आपको किचन मिल जाती है। प्रॉपर्टी बिल्कुल डिफरेंट है, वीडियो को पूरा देखिएगा। वैशाली वेस्ट में ऐसी प्रॉपर्टी मैं तो खुद पहली बार देख रहा हूँ, सच में ऐसी प्रॉपर्टी मैंने इससे पहले नहीं देखी जिसमें आपको तीन तीन किचन दी गई हो और छः छः हॉल हो और पाँच बेडरूम आपको दिए गए हो। और वैशाली वेस्ट जैसी लोकेशन पर है तो लोकेशन भी बहुत प्राइम होने वाली है। आप देखिए फ्रंट एलिवेशन कितना प्यारा है, यहीं से हो जाती है इस प्रॉपर्टी की जो है एंट्री। और रेट इसकी होने वाली है फुल फर्निश्ड के एक लाख साठ, एक करोड़ साठ लाख रुपए। एक करोड़ साठ लाख रुपए में आपको ये प्रॉपर्टी फुल फर्निश्ड मिलेगी। अगर आप चाहते हैं सेमी फर्निश्ड तो सेमी फर्निश्ड का प्राइस है एक करोड़ पचास लाख रुपए। इस तरीके से बड़ा आपको यहाँ पर मिल जाता है इसका ये पार्किंग का स्पेस, जहाँ पर आपकी एक नहीं, दो नहीं, तीन कार आप इजीली पार्क कर सकते हैं। आराम से आपकी कार यहाँ पर पार्क हो जाएगी। यहाँ पर आपको दिया गया वाटर टैंक प्रोविजन जो कि सात से आठ हज़ार कैपेसिटी का आपको मिल जाता है। फ्रंट एलिवेशन आप देख ही चुके हैं, बहुत प्यारा फ्रंट एलिवेशन यहाँ पर आपको दिया गया है और प्रॉपर्टी अंदर से भी बहुत लाजवाब है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके से वायर मेश डोर है, एक विंडो दी गई है बड़ी जहाँ से सनलाइट और वेंटिलेशन बना रहेगा। ये मिल जाता है इसका पहला हॉल, बड़ा हॉल आपको दिया गया है, Stairs आपको मिल जाती है। और इसे आप कैसे यूज़ में ले सकते हैं मैं आपको बता दूं, बाहर आपको आराम से पार्किंग है। इस वाले पोर्शन को आप बंद कर दीजिए, ये एक सेपरेट पोर्शन हो जाएगा जो कि आप रेंट पे चला सकते हैं। Stairs यहाँ से हो गई, अंदर होते हुए भी बाहर से Stairs है। ये बिल्कुल डिफरेंट नक्शा है, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। Stairs भले ही अंदर से है लेकिन फिर भी बाहर से है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये अलग स्पेस है, फिर यहाँ से एक ये लॉक लग जाएगा इसका, तो ये एक सेपरेट पार्ट हो गया किसी पार्टी का अगर आप रेंट पे चलाना चाहते हैं। ऊपर वाला भी सेम ऐसा ही होने वाला है। तो पहले इस वाले को मैं टूर करा देता हूँ आपको, जिसमें दो रूम है और एक सेपरेट किचन है। तो आप बाहर हॉल देख चुके हैं इसका, यहाँ पर एक ये बड़ा हॉल आ जाता है, ये सेकंड हॉल है, फिर थर्ड हॉल आगे है। यहाँ पर आप देखिए कितना बड़ा हॉल आपको मिल रहा है, जहाँ पर आपका ईजिली ड्राइंग एरिया बन जाएगा। ऊपर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको जो है फुल सीलिंग का वर्क है, कॉप लाइट और कंसील लाइट है। और सच में ऐसी प्रॉपर्टी इससे पहले मैंने भी नहीं देखी कि इतनी लंबी प्रॉपर्टी है और बहुत तरीके से बनी हुई है। यहाँ पर देखेंगे तो पूरे पे आपको ग्लास का वर्क है और यहाँ पर आपको वुडन वर्क है। यहाँ से आगे आएंगे तो ये एक और हॉल आ जाता है आपका, ये तीसरा हॉल है जहाँ पर आपका डाइनिंग एरिया इजीली बन जाएगा। ऊपर आप देखिए फुल सीलिंग का वर्क है, कॉप लाइट और कंसील लाइट आपको लगी हुई दिख रही होगी। और यहीं पर आप देखेंगे तो बड़ा एलईडी पैनल भी है।
जहाँ पर बड़े से बड़ा एलईडी इजीली इंस्टॉल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दो बेडरूम्स मिल जाते हैं, तीन हॉल है, दो बेडरूम्स हैं और साथ ही किचन। देखिए किचन कितनी बड़ी आपको दी गई है यार, बहुत स्पेशियस साइज़ में किचन है। देखिए यहाँ से चल रहा हूँ मैं और यहाँ तक किचन है इसकी, इतनी लंबी किचन आपको दी गई है। और यहाँ पर आपको एल शेप पे किचन, ऊपर की साइड में कैबिनेट है, जस्ट ऊपर की साइड में देखेंगे वहाँ पर आपको फुल सीलिंग का वर्क है, कॉप लाइट और कंसील लाइट यहाँ पर आपको मिल जाती है। पीछे आता है इसका बैकयार्ड का एरिया, जो कि काफ़ी स्पेशियस साइज़ में आपको प्रोवाइड कराया गया है। मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मिल जाता है इसका बैकयार्ड का एरिया। ये देखिए, ये भी काफ़ी स्पेशियस साइज़ में है और यहाँ पर भी आपको कोई सामान वगैरह रखना चाहें वो रख सकते हैं, या फिर कुछ वॉशिंग एरिया की तरह जगह को यूज़ में लेना चाहें वो वो आप ले सकते हैं। बहुत ही स्पेशियस साइज़ है। तो ये तो अभी आपने बैकयार्ड का एरिया देखा है, किचन देखी है, तीन हॉल देखे हैं। अब मैं आपको दो बेडरूम दिखाता हूँ कितने बड़े बड़े साइज़ में बेडरूम होने वाले हैं। बीस बाई नब्बे के डायमेंशन में प्रॉपर्टी है। ये आ जाता है इसका पहला बेडरूम जो कि ग्राउंड फ्लोर पर है। कुछ इस तरीके से बड़ा साइज़ यहाँ पर मिल रहा है, ऊपर की साइड में फुल सीलिंग है। यहाँ पर आपको मिल जाता है ये कुछ इस तरीके से स्टोर रूम, देख लीजिए कैसा होने वाला है, बढ़िया साइज़ में स्टोर रूम है। यहाँ पर आपको बड़ी बा, बड़ा बाथरूम दिया गया है, देखिए कितना बड़ा बाथरूम आपको मिल रहा है। यहाँ पर आपको अंदर की साइड में वार्डरोब है, आपका सामान वगैरह रख सकते हैं आप। एसी के सेपरेट पॉइंट सभी जगहों पर, जिस जगहों पर की नीड है सभी जगहों पर एसी के सेपरेट पॉइंट्स आपको अवेलेबल है। तो आपने देखा इसका ग्राउंड फ्लोर पर पहला बेडरूम। अब मैं आपको लेकर के चलूँगा इसे कॉमन वॉशरूम की ओर और दिखाऊंगा इसका सेकंड बेडरूम। यह है इसका कॉमन वॉशरूम। तो ये सेकंड वॉशरूम आप देख रहे हैं इसका। यहाँ पर आ जाता है ये इसका सेकंड बेडरूम। ऊपर आप देखिए फुल सीलिंग है, यहाँ सामने विंडो है, सनलाइट वेंटिलेशन बना रहेगा। और यहाँ से आगे देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए ये मिल जाता है आपको वार्डरोब, कोई भी ड्रेसेस वगैरह रखना चाहें वो आप इजीली रख सकते हैं। तो ये इतना बड़ा जो आप देख रहे हैं ये इसका ग्राउंड फ्लोर है। अब मैं आपको लेकर के चलूँगा इसके फर्स्ट फ्लोर पर। एज इट इज़ ऐसा कैसा बना हुआ है जैसे आप नीचे की तरफ देखा, वापस से बाहर की तरफ चल रहे हैं हम लोग। तो ये आपने देखा इसका एक सेपरेट पार्ट है जहाँ बाहर की साइड में आपका जो सामान वगैरह रखना चाहे वो आप रख सकते हैं, और ये यहाँ से लॉक्ड हो जाएगा। तो ये एक सेपरेट पार्ट हो गया। अगर आप दो भाई भी हैं तो भी अच्छा ऑप्शन है। यहाँ से होते हुए सीधे हम लोग चलेंगे इसके फर्स्ट फ्लोर पर, फिर सेकंड फ्लोर को टूर करेंगे। फर्स्ट फ्लोर पर एक एडवांटेज है कि यहाँ पर आपको बालकनी एक्स्ट्रा मिल जाती है। पहले हम लोग बालकनी ही टूर कर लेते हैं। तो ये देखिए ये मिल जाती है बड़ी बालकनी।
ये है इसका हॉल, जो कि इसका चौथा हॉल है और ऊपर फुल सीलिंग का वर्क है, जैसे कि आप देख रहे हैं, फ़ैन लगा हुआ है। यहीं से टेरिस पे जाने के लिए रास्ता है जो कि इसके सेकंड फ्लोर पर लेकर के जाता है। और इस हॉल के बाद में ये सेकंड हॉल आ जाता है, इसका ड्राइंग एरिया इधर इजीली बन जाएगा। ऊपर फुल सीलिंग जैसे आपने नीचे की तरफ देखा एज इट इज़. यहाँ पर आ जाता है ये इसका एक और हॉल, जहाँ पर आपका बन जाएगा डाइनिंग एरिया, स्पेशियस साइज़ है। ऊपर आप देखिए यहाँ पर आपको फुल सीलिंग मिल जाती है और सामने है इसका सेकंड किचन, देख लीजिए कैसा होने वाला है। दो मैं रूम्स आपको दिखा चुका हूँ और अब मैं दो रूम्स और दिखाऊंगा। फाइव बी एच के प्रॉपर्टी है, पीछे इसके भी बालकनी आ जाती है, बैकयार्ड का एरिया आ जाता है जो कि काफ़ी अच्छे साइज़ में आपको दिया गया है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए, ये देखिए बैक बालकनी बढ़िया साइज़ में आपको मिल रही है। प्रॉपर्टी बहुत ही स्पेशियस है, ये 200 गज में बनी हुई है, 20 बाई 90 का डायमेंशन, डबल सिंक आपको दिए गए हैं, ड्राई आपके जो भी बर्तन हैं और जो गीले बर्तन हैं उन रख सकते हैं। फ्रिज के लिए बड़ा बड़ा ऑप्शन है, आपका बड़ा फ्रिज आ जाएगा आराम से, जंबो फ्रिज। ये है इसका तीसरा बेडरूम, जैसे आपने नीचे देखा एज इट इज़, ऊपर के साइड में फुल सीलिंग, इस साइड में स्टोर रूम, वहाँ पर पीछे की साइड में आपको वॉशरूम मिल जाता है। प्राइस है इसका फुल फर्निश्ड का एक करोड़ साठ लाख रुपए, सेमी फर्निश्ड का एक करोड़ पचास लाख रुपए। वैशाली वेस्ट में प्रॉपर्टी लोकेटेड है, मैं आपको फिर से बता दूं। यहाँ पर आपको वॉश बेसिन, कॉमन वॉशरूम और ये फिर से आपको एक और जो है बेडरूम, जो कि इसका फोर्थ बेडरूम है। बेडरूम भी देख लीजिए कैसा होने वाला है, बहुत ही स्पेशियस साइज़ में बेडरूम, ऊपर के साइड में बढ़िया फुल सीलिंग है। प्रॉपर्टी सच में लाजवाब है और बिल्कुल डिफरेंट होने वाली है, बिल्कुल हटके प्रॉपर्टी है। एक सेल हो चुकी है और एक अभी बची हुई है। तो आपने पूरा फर्स्ट फ्लोर टूर टूर कर लिया है। अब मैं आपको लेकर के चलूँगा इसके सेकंड फ्लोर पर, जहाँ पर एक बेडरूम, किचन और साथ ही एक बाथरूम आपको दिया गया है। आइए देखते हैं। आप सोच रहे होंगे यार ये तो बिल्कुल ही सच में डिफरेंट प्रॉपर्टी है। अगर आपके पास में भी इस साइज़ में कोई प्लॉट पड़ा हुआ है तो इस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं आप, जो कि काफ़ी अच्छा भी लग रहा है और रेंट पे भी चला सकते हैं आप। ये देखिए, ये ऊपर आके टेरिस आ गई, इसे भी रेंट पे दे सकते हैं आप। यहाँ पर देखिए बिल्कुल पर्सनल होते हुए बिल्कुल सेपरेट आपको मिल रहा है। यहाँ से आपको Stairs मिल रही है इसके मेन टेरिस पे जाने के लिए। यहाँ पर आ जाता है ये बेडरूम, वहाँ पर आपको दिया गया है देखिए वो स्टोर रूम जो नीचे के साइड में आपको दिया गया था, ऊपर आपको फुल सीलिंग है। यहाँ पर आ जाता है इसका बढ़िया वॉशरूम, साइज़ काफ़ी बढ़िया स्पेशियस साइज़ मिल रहा है आपको। और किचन को छोटी मोटी किचन नहीं दी है कि दो किचन बड़ी दे दी एक छोटी, नहीं, प्रॉपर बड़ी किचन है। यहाँ पर आपको वॉश बेसिन, हैंड वॉश वगैरह कर पाएंगे आप। ये मिल जाता है आपको इसका थर्ड बेड जो है किचन। अब मैं आपको दिखा दूँ इसकी बालकनी, जो कि आपने तीनों ही रूम्स के साथ में देखी, किचन के साथ में देखी, सॉरी। ये देखिए, उतनी ही बड़ी आपको यहाँ पर भी बड़ी बालकनी मिल जाती है, स्पेशियस साइज़ में है। तो प्रॉपर्टी जो मैंने आज आपको ये विज़िट कराई, ये प्रॉपर्टी हमारी होने वाली है 20 बाय 90 के डायमेंशन में, जो कि 200 गज में बनी हुई है और वैशाली वेस्ट प्रॉपर्टी हमारी जो है लोकेटेड है। 5 बी एच के प्रॉपर्टी है, जिसमें आपको तीन किचन और छः आपको हॉल मिल जाते हैं। अगर आप चाहते हैं इस प्रॉपर्टी को परचेज़ करना, जिसका प्राइस एक करोड़ साठ लाख रुपए है, तो कॉल कर सकते हैं। नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। एटी।